इस वीडियो में हम ओरल कैविटी के अंदर टंग की इंटरनल स्ट्रक्चर की स्टडी करेंगे। टंग स्ट्रेटेड मसल से बनी हुई एक मस्कुलर स्ट्रक्चर होती है जो म्यूकस मेम्ब्रेन के द्वारा कवर्ड रहती है। इसमें तीन पार्ट पाए जाते हैं, रूट, बॉडी और टिप। ये जो पीछे की ओर है ये रूट होती है, ये पूरा स्ट्रक्चर बॉडी का है और ये लास्ट में जो अपेक्स या इसको हम टिप भी कहते हैं। जो रूट होती है ये हायोग्लोसस और जीनियोग्लोसस की हेल्प से हायोइड बोन से कनेक्ट रहती है और बॉडी के अंदर एक्सट्रिंसिक और इंट्रिंसिक दोनों प्रकार की मसल्स पाई जाती हैं और टिप जो स्ट्रक्चर है ये टीथ के पास में पाई जाती है। इसके बाद हम बात करते हैं टंग की सरफेस की। इसमें दो सरफेस पाई जाती हैं, डोर्सल सरफेस और वेंट्रल सरफेस। अब हम बात करते हैं डोर्सल सरफेस की। डोर्सल सरफेस सल्कस टर्मिनली के द्वारा एंटीरियर टू बाई थर्ड और पोस्टीरियर वन बाई थर्ड में डिवाइडेड होती है। ये टंग के अंदर अगर हम इसकी डोर्सल सरफेस देखें तो ये हमको बी शेप की जो स्ट्रक्चर दिख रही है इसको हम सल्कस टर्मिनली कहते हैं, जो टंग को एंटीरियर टू बाई थर्ड और पोस्टीरियर वन बाई थर्ड में डिवाइडेड करती है। अब हम इसके कंटेंट देखते हैं कि एंटीरियर टू बाई थर्ड में क्या-क्या पाया जाता है और पोस्टीरियर वन बाई थर्ड के अंदर क्या-क्या पाया जाता है। तो एंटीरियर टू बाई थर्ड में फंजी फार्म, फिल्ली फार्म, ये पेपिली होती हैं, फंजी फार्म और फिल्ली फार्म। फोलिएट यहाँ पर होती हैं और बेलेट, ए वाली जो हैं ये बेलेट पेपिली होती हैं, जिन्हें हम सरकम बेलेट भी कहते हैं। और पोस्टीरियर वन बाई थर्ड जो होता है उसमें कोई भी पेपिली नहीं पाई जाती है, जबकि एंटीरियर टू बाई थर्ड में हमने देखा था चार पेपिली पाई जाती हैं, जबकि पोस्टीरियर वन बाई थर्ड में कोई भी पेपिली नहीं पाई जाती है। और इसकी जो सरफेस होती है वो नोडुलर होती है, क्योंकि इसमें अंडरलाइंग लिम्फेटिक नोड्यूल्स और लिंगुअल टॉन्सिल्स होते हैं, जिनको हम लिंगुअल फॉलिकल्स भी कहते हैं, इस एरिया में पाए जाते हैं। अब हम टंग की वेंट्रल सरफेस को देखते हैं। वेंट्रल सरफेस भी स्मूथ होती है क्योंकि इसमें पेपिली नहीं पाई जाती हैं और इसमें फ्रेनुलम होता है जो टंग को माउथ की फ्लोर से जोड़ता है। फ्रेनुलम के लेटरल साइड में डीप इनग्वाइनल वेन पाई जाती है और पिलिका फिम्ब्रिएट भी पाया जाता है जो कि डीप इनग्वाइनल वेन के लेटरल होता है। इसके बाद हम बात करते हैं मसल्स की।
टंग के अंदर दो प्रकार की मसल पाई जाती हैं, इंट्रिंसिक मसल और एक्सट्रिंसिक मसल। इंट्रिंसिक मसल जो हैं ये टंग के अंदर ही ओरिजिनेट और इंसर्ट करती हैं, जबकि एक्सट्रिंसिक मसल टंग के बाहर अटैच्ड रहती हैं। इंट्रिंसिक मसल टंग के शेप और साइज को मेंटेन करती हैं, जबकि एक्सट्रिंसिक मसल टंग को मूवमेंट प्रोवाइड करती हैं। इंट्रिंसिक मसल हैं superior longitudinal, inferior longitudinal, transverse और वर्टिकल, जबकि एक्सट्रिंसिक मसल हैं जीनियोग्लोसस, हायोग्लोसस, स्टाइलोग्लोसस और प्लेटोग्लोसस। अब हम इनके मूवमेंट देखते हैं। जीनियोग्लोसस प्रोट्रूशन में हेल्प करती है, जबकि जीनियोग्लोसस हायोग्लोसस के साथ मिलकर डिप्रेशन में हेल्प करती है, और ओनली हायोग्लोसस और स्टाइलोग्लोसस रिट्रैक्शन में हेल्प करती हैं, और नीचे वाली दोनों स्टाइलोग्लोसस और प्लेटोग्लोसस एलिवेशन में हेल्प करती हैं। इसके आगे हम देखते हैं Nerve supply. Nerve supply दो प्रकार की है, मोटर और सेंसरी। मोटर Nerve supply जो है वो टंग में पाई जाने वाली सभी मसल्स, चाहे वो इंट्रिंसिक हों या एक्सट्रिंसिक हों, उन सभी को हाइपोग्लोसस ट्वेल्व क्रेनियल नर्व सप्लाई करती है, सिर्फ प्लेटोग्लोसस को छोड़कर, जिसको फेरेंजियल नर्व सप्लाई करती है। ये वाली जो प्लेटोग्लोसस है इसको छोड़कर जितनी भी इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक मसल हैं उनको hypoglossus twelve cranial nerve supply करती है। अब हम सेंसरी Nerve supply देखते हैं। इसमें एंटीरियर टू बाई थर्ड और posterior two by third. Anterior two by third में जनरल सेंसेशन है वो मैंडिबुलर नर्व सप्लाई करती है बाई लिंगुअल नर्व, जबकि स्पेशल सेंसेशन जैसे टेस्ट हो गया उसको फेशियल नर्व सप्लाई करती है बाई कोडा टेम्पिनी। इसके बाद हम पोस्टीरियर की बात करें तो उसमें चाहे जनरल सेंसेशन हो या फिर स्पेशल सेंसेशन हो, दोनों को ही ग्लासोफेरेंजियल नर्व सप्लाई करती है, जो कि मिक्स्ड नर्व होती है, नाइन्थ क्रेनियल नर्व। अब हम ब्लड सप्लाई को देखते हैं। इसमें arterial supply by lingual artery, tonsillar branch of facial artery, ascending palatine artery by branch of facial artery और ascending pharyngeal artery by branch of external carotid artery. Tongue में अगर वेनस ड्रेनेज की बात करें तो इसमें लिंगुअल वेन पाई जाती है, जो कि अल्टीमेटली इंटरनल जुगुलर वेन को ड्रेन करती है। इसके बाद हम लिम्फेटिक ड्रेनेज देखते हैं। इसमें टिप, एंटीरियर टू थर्ड और पोस्टीरियर टू थर्ड को देखते हैं। इसमें टिप जो अपेक्स होता है उसको सबमेंटल लिम्फ नोड ड्रेन करते हैं। Anterior two by third of tongue को सबमैंडिबुलर लिम्फ नोड ड्रेन करते हैं, जबकि पोस्टीरियर वन बाई थर्ड को deep cervical lymph node drain करते हैं। Thanks for watching. If you not subscribe, please subscribe us and share with your friends. Thank you.